इस लाल बटन को दबाकर चैनल को सब्सक्राइब कर ले और इस घंटी वाले आइकन को दबा के।
दोस्तों आज के इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताने वाला हूं कि जेएनयू के अंदर आप Extra Number किस प्रकार से ले सकते हो। जी हाँ दोस्तों, यहाँ पे जेएनयू में जो है गर्ल्स बॉयज़ एंड यदि आप कश्मीरी हो तो जो आपको यहाँ पे बेनिफिट होता है। जी हाँ दोस्तों, यहाँ पे Extra Number दिए जाते हैं। दोस्तों मैंने आपको स्टार्टिंग से ये चीज़ बताई है कि जेएनयू जो है उन लोगों को सपोर्ट करता है, आई I mean mean, जो गरीब बच्चे हैं या गरीब परिवार के या फिर जहाँ पे मतलब जो एजुकेशनल लेवल है वो जो है काफ़ी अच्छा नहीं है, तो वहाँ से आने वाले बच्चों को क्या होता है, यहाँ पे जेएनयू में Extra Number दिए जाते हैं। हाँ दोस्तों, जेएनयू इसी चीज़ के लिए विशेष कर से जाना जाता है और यहाँ पे जो है इन लोगों को Extra Number दिए जाते हैं। तो दोस्तों यदि आप इस क्राइटेरिया में आते हो तो आपको भी जो है यहाँ पे Extra Number दिए जाएंगे। जी हाँ दोस्तों, तो इस वीडियो के अंदर हम लोग जो है इसी चीज़ के बारे में डिस्कस करेंगे टोटल, ठीक है। तो इसलिए आप इस वीडियो को पूरा देखिएगा। उससे तो दोस्तों अब हम यहाँ पे देख लेते हैं कि आपको Extra Number किस प्रकार से जेएनयू के अंदर दिए जाते हैं। जी हाँ दोस्तों, जेएनयू के अंदर आपको यहाँ पे हम देखें तो जो आपको यहाँ पे नंबर मिलते हैं, जो पॉइंट्स आपको मिलते हैं, ये आपके जो नंबर है Deprivation Points जिन्हें बोलते हैं दोस्तों, तो ये जो आपको मिलते हैं ये आपको मैक्सिमम बारह पॉइंट मिलते हैं। जी हाँ दोस्तों, आपको ज़्यादा से ज़्यादा यहाँ पे बारह पॉइंट दिए जाते हैं। दोस्तों आप इन्हें कैसे गेन कर सकते हो और इसका क्या क्राइटेरिया है वो मैं आपको बता दूं। इसके अंदर दोस्तों दो तरह से डिवाइड किया गया है दोस्तों, यहाँ पे देखिए, ठीक है, जो आपका यहाँ पे है क्वार्टाइल फर्स्ट एंड क्वार्टाइल सेकंड। दोस्तों ये इसमें दो क्राइटेरिया है, ठीक है, इसमें दो पार्ट में से डिवाइड किया गया है, आप किस कैटेगरी के अंदर इसमें आते हो, ठीक है। तो यहाँ पे जो दोस्तों आपको नंबर दिए जाते हैं, जैसे कि आपको जैसे tenth and twelfth level BA, ठीक है, बीएससी, एमए, एमएससी, इन सब के अकॉर्डिंग जो आपको यहाँ पे नंबर मिलते हैं। और इसमें दो टाइप से डिस्ट्रिक्ट को डिवाइड किया गया है दोस्तों। हाँ दोस्तों, आपकी डिस्ट्रिक्ट इसके अंदर आती है या नहीं, ये चीज़ भी हम देखेंगे। सारी चीज़ें मैं आपको यहाँ पे क्लियर करके बताऊँगा एक एक करके। ओके दोस्तों, तो यहाँ पे हम पहले बात कर लेते हैं क्वार्टाइल फर्स्ट में आपको यदि आप आते हो तो आपको कितने मार्क्स मिलते हैं। दोस्तों इसके अंदर जैसे आप इसमें आते हो क्वार्टाइल फर्स्ट में, तो यदि आपने यूजी के लिए अप्लाई किया, ओके, यदि आपने यूजी के लिए अप्लाई किया और आप जो है टेंथ एंड ट्वेल्थ ये क्वार्टाइल फर्स्ट में आते हो तो आपको जो यहाँ पे छः नंबर मिलते हैं। जी हाँ दोस्तों, आपको छः नंबर एक्स्ट्रा मिलते हैं। ओके, यदि आप यूजी में अप्लाई करते हो यानी बीए ऑनर्स के लिए अप्लाई आप करते हो।
एंड दोस्तों ऐसे यदि आप पीजी में अप्लाई करते हो और आप जो है टेंथ एंड ट्वेल्थ ये क्वेटल फर्स्ट से आप आते हो तो आपको तीन नंबर एक्स्ट्रा मिलते हैं। जी हाँ दोस्तों, आपको तीन नंबर एक्स्ट्रा मिलते हैं। इसी प्रकार यदि आप जो है ये आपने यूजी में आई I mean mean, आपने यूजी कंप्लीट किया है तो भी आपको जो यहाँ पे तीन नंबर मिलते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे टोटल जो नंबर है वो छः नंबर मिलते हैं, ठीक है। टोटल छः नंबर मिल, मिलते हैं आपको क्वेटल फर्स्ट में यदि आप आते हो, ठीक है। यदि आपने टेंथ किया हो या ट्वेल्थ या यूजी आपने किया हो और आपने पीजी में अप्लाई किया हो तो दोस्तों इसका मैटर यही है, इसके अंदर आपको छः नंबर मिलता है टोटल मिला के, ठीक है। ये आपके समझ आ गया इतना, ओके दोस्तों। एंड दोस्तों यदि आपको इसमें से कोई चीज़ समझ नहीं आती है तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हो दोस्तों, ये इंपॉर्टेंट चीज़ है आपके लिए, ओके। हो सकता है कि वीडियो के अंदर मेरे से बताने में कुछ मिस्टेक हो जाए तो आप मुझे कमेंट करके जो है पूछ सकते हो, ओके दोस्तों। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे क्वेटल सेकंड आता है, इसके अंदर जो आपको मार्क्स मिलते हैं वो कितने मार्क्स मिलते हैं। दोस्तों यदि आप इसमें यूजी प्रोग्राम के लिए अप्लाई करते हो, ठीक है, यूजी प्रोग्राम के आप लिए अप्लाई करते हो और आपने जो है आपका इसमें टेंथ एंड ट्वेल्थ जो है ये क्वेटल सेकंड से यदि आपका आता है तो इसमें क्या है आपको चार नंबर मिलते हैं। दोस्तों यहाँ पे जो आपका फर्स्ट है इसके अंदर आपको छः नंबर मिलते हैं और इसमें जो है आपको सेकंड में क्वेटल सेकंड में आपको चार नंबर मिलता है। दोस्तों इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है, ठीक है। ये यूजी और पीजी का मैटर है, ये मैंने आपको पहले बता दिया, ठीक है। इस तरह से तो आपको इसमें छः नंबर मिलेंगे एंड इसमें आपको Extra Maks चार मिलेंगे दोस्तों। इसके अलावा दोस्तों इसके अंदर और भी तरीके से मिलते हैं। टोटल इसके अंदर जो है आप बारह मार्क्स ज़्यादा से ज़्यादा जो बारह पॉइंट है वो आप ले सकते हो दोस्तों। इसके नीचे नीचे हम यहाँ पे देखें दोस्तों, ये चीज़ आपके समझ आ गई है ना, ये चीज़ें आप एक बार इसे अच्छे से देख लेना। एंड ये चीज़ मैं आपको ई प्रोस्पेक्ट से बता रहा हूँ, वैसे 78 नंबर पेज पे है और इसे आप और भी डिटेल से देख सकते हो दोस्तों। तो यहाँ पे दोस्तों ये चीज़ें इसमें समझाई गई है, ये जो मैंने आपको ऊपर बताया था ना यही इसमें मैटर है। यदि आप क्वेटल फर्स्ट में आते हो, यानी आप टेंथ ट्वेल्थ या यूजी, ये आपका क्वेटल फर्स्ट में आता है तो आपको जो है क्वेटल फर्स्ट का ही बेनिफिट मिलेगा, यानी कि आपको छः नंबर मिलेंगे दोस्तों, ठीक है, यदि आप क्वेटल फर्स्ट में आते हो। यदि ये दोस्तों इसके अंदर देखिए, ये एक चीज़ के अंदर मैं बता देता हूँ आपको इम्पोर्टेंट जो है, ये देखिए इसके अंदर जैसे कि आपने यहाँ पे जो है ये टेंथ फ्रॉम सेकंड एंड आपने जो है ट्वेल्थ जो है क्वेटल फर्स्ट चेक किया, यानी कि आपने मान लीजिए यदि क्वेटल फर्स्ट उसमें शामिल है तो आपको जो है बेनिफिट क्वेटल फर्स्ट का ही मिलेगा, यानी आपको छः नंबर मिलेंगे। और यदि आपने टू से किया है तो आपको वहाँ पे चार नंबर दिए जाएंगे दोस्तों, ठीक है। तो ये चीज़ दोस्तों आपके क्लियर हो गई ना इतनी चीज़। ओके दोस्तों, I hope कि आपको जो है समझ आ रहा होगा दोस्तों। यहाँ पे उसके बाद दोस्तों यहाँ पे क्राइटेरिया दिया गया है, ठीक है। क्राइटेरिया क्या दिया गया है, यानी कि आप किस डिस्ट्रिक्ट से हो तो आपको जो है यहाँ पे जो आपको नंबर मिलने वाले हैं। जी हाँ दोस्तों, उसके अकॉर्डिंग जो है यहाँ पे नंबर मिलते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे चार क्राइटेरिया, जैसे कि यहाँ पे जो है महिला साक्षरता, ठीक है, जो वुमेन ये परसेंटेज है उसके आधार पे, और उसके अलावा दोस्तों जैसे कि यहाँ पे जो श्रमिक है, कृषि श्रमिक श्रमिक जो है वो कितने परसेंटेज है उसके हिसाब से, ठीक है, और ग्रामीण जो जनसंख्या है उसके आधार पे ये कुछ इसमें पॉइंट है। तो वैसे यदि आप यहाँ से कवर नहीं कर पाओ तो आपको यहाँ पे इसमें दिया गया है डायरेक्टली कि आपका जो स्टेट है उसमें बताया गया है कि जो मतलब कहाँ कहाँ पे जो है ये नंबर मिलने वाले हैं यदि आप उस जगह से हो तो दोस्तों, ठीक है। एंड दोस्तों इसके अंदर काफ़ी ज़्यादा मतलब मतलब सभी चीज़ें दी गई है, बट मैं जो मेन मेन चीज़ें वो आपको यहाँ पे बता देता हूँ। दोस्तों यदि जैसे मैंने बताया कि गर्ल्स को नंबर मिलते हैं, तो दोस्तों यदि गर्ल्स के लिए ये जो है यहाँ पे नंबर मिलते हैं दोस्तों, गर्ल्स के लिए तो जो है ये नंबर दिए जाते हैं, ठीक है। जैसे कि आप एस सी एस टी से, ठीक है, ओ बी सी और आप ये मतलब क्वेटल फर्स्ट और सेकंड में आते हो तो आपको जो Extra Maks यहाँ पे दिए जाते हैं दोस्तों, ठीक है। जो छः नंबर एक्स्ट्रा मिलते हैं वो आपको यहाँ पे दिए जाते हैं, जो पॉइंट्स मिलते हैं वो आपको इसमें दिए जाते हैं। दोस्तों एक चीज़ यहाँ पे नोटिस करने की है, ठीक है, इस चीज़ को आप नोटिस करना। यहाँ पे देखिए, यहाँ पे यूजी एंड पीजी कोर्सेज़ के लिए ही ये चीज़ लागू होती है। यदि आप बीटेक, एमबीए जो नया प्रोग्राम भी स्टार्ट हुआ है, एमफिल और पीएचडी के लिए ये चीज़ें नहीं है, तो इस चीज़ का आप ध्यान दें। यदि आपने यूजी और पीजी में अप्लाई किया है तो ये चीज़ें आपके लिए है, आपको इसका बेनिफिट मिल सकता है दोस्तों, ठीक है। तो दोस्तों ये चीज़ें है, आप इसे और अच्छे से यहाँ पे देख सकते हो, ठीक है। ओके, तो दोस्तों अब यहाँ पे दिया गया है किस किस राज्य के अंदर जो है कितनी कितनी मतलब मतलब कौन कौन शामिल है, किस राज्य में जो है कौन से ज़िले यहाँ पे शामिल है, मतलब डिस्ट्रिक्ट शामिल है, ठीक है। तो जैसे कि इसमें दोस्तों डिटेल से दिया गया है, मैं आपको फिर से बता दूं, यहाँ पे ई प्रोस्पेक्ट में मैं ये चीज़ आपको बता रहा हूँ, आप इसको और अच्छे से चेकआउट कर सकते हो दोस्तों। जो जेएनयू का ई प्रोस्पेक्ट जारी हुआ था उसके अंदर जो है ये चीज़ें दी गई है दोस्तों। जैसे कि इसमें आंध्र प्रदेश की बात करते हैं, आंध्र प्रदेश की यदि बात करें तो देखिए क्वेटल फर्स्ट के अंदर ये डिस्ट्रिक्ट आ रहे हैं, ठीक है। अब आप चेक कर लेना, यदि आप आंध्र प्रदेश से हो तो क्या आपका जो डिस्ट्रिक्ट है यहाँ पे आ रहा है, उसका कोड भी देखिए दोस्तों यहाँ पे लिखा हुआ है। और इसी प्रकार से जो आंध्र प्रदेश के क्वेटल सेकंड में जो आ रहे हैं ना, वो इधर देखिए ये लिखे हुए हैं, ठीक है, इस तरह से है। तो आप यहाँ से मैच कर लेना आपका जो भी डिस्ट्रिक्ट है, ओके। और उसी प्रकार से देखिए दोस्तों यहाँ पे अरुणाचल प्रदेश का भी है, तो उसमें क्वेटल फर्स्ट में दोस्तों यहाँ पे कुछ भी नहीं है, क्वेटल फर्स्ट में कोई भी डिस्ट्रिक्ट शामिल नहीं है। और क्वेटल सेकंड में I think कुछ इसके अंदर डिस्ट्रिक्ट है, तो वो आप यहाँ से चेकआउट कर सकते हो। तो दोस्तों इसी प्रकार से जो है यहाँ पे असम का दिया गया है, असम के अंदर भी जो है क्वेटल फर्स्ट में कुछ भी शामिल नहीं है और सेकंड के अंदर ये दिए गए हैं, तो आप यहाँ से इसे चेकआउट कर सकते हो दोस्तों। इसी तरह से जो है सभी के लगभग यहाँ पे दिए गए, जैसे बिहार हो गया, ठीक है, उसके बाद ये देखिए गुजरात का आ गया, हरियाणा का आ गया, जम्मू एंड कश्मीर का यहाँ पे आ गया दोस्तों, तो क्वेटल फर्स्ट में ये चार डिस्ट्रिक्ट आ रहे हैं, ठीक है। क्वेटल सेकंड के अंदर ये आ रहे हैं, ठीक है। इसी तरह से झारखंड का, तो झारखंड में दोस्तों ये फर्स्ट के अंदर आ रहे हैं, ठीक है, और ये सेकंड के अंदर आ रहे हैं। इसी तरह से दोस्तों यहाँ पे देख सकते हो कर्नाटका इसके अंदर शामिल है एंड मध्य प्रदेश इसके अंदर शामिल है। तो दोस्तों यहाँ पे जो है क्वेटल फर्स्ट के अंदर जो डिस्ट्रिक्ट आ रहे हैं वो यहाँ पे दिए गए हैं, ठीक है। इसी तरह से दोस्तों महाराष्ट्र हो गया, ठीक है, और जो भी इसके अंदर दिए गए हैं वो राज्य आप यहाँ से देख सकते हो दोस्तों, ये देखिए। और इसमें दिया गया है मिज़ोरम वगैरह, ठीक है, नागालैंड, ये देखिए। और दोस्तों ये आ गया अपना जो राजस्थान है दोस्तों, ये देखिए राजस्थान का थोड़ा मैं आपको डिटेल से बता देता हूँ। राजस्थान में भी जो है कुछ डिस्ट्रिक्ट है जहाँ पे आपको Extra Maks मिलते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे क्वेटल फर्स्ट के अंदर प्रतापगढ़ हो गया, बांसवाड़ा, जालोर, अपना जो है बाड़मेर, ये करौली है, बूंदी है, दौसा है, टोंक है, राजसमंद है, और आपका इसमें जो है नागौर शामिल है, उदयपुर है, धौलपुर है, अलवर है, पाली है, चूरू है, जोधपुर है, और भी इसके अंदर जो है डिस्ट्रिक्ट दिए गए दोस्तों। एक चीज़ इसके अंदर ध्यान रखना दोस्तों, जयपुर इसके अंदर नहीं दिया गया है। जयपुर का जो है इसके अंदर मेरे को कहीं भी ऑप्शन नहीं दिख रहा है, तो जयपुर से यदि आप आते हो तो आपको जो है इस चीज़ का बेनिफिट नहीं मिलने वाला है, ठीक है, ये चीज़ें। एंड दोस्तों उसके अलावा देखिए तमिलनाडु के अंदर क्वेटल फर्स्ट में कुछ भी नहीं है, क्वेटल सेकंड के अंदर दिया गया है। एंड उत्तर प्रदेश में दोस्तों आप देख सकते हो यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा जो है मतलब डिस्ट्रिक्ट है, फर्स्ट में भी है और सेकंड में भी है, दोनों में है दोस्तों। एंड यहाँ पे दोस्तों मेरे पास जो है गोरखपुर के काफ़ी ज़्यादा स्टूडेंट थे, तो आप गोरखपुर इसके अंदर चेक कर लेते हैं कि गोरखपुर है या नहीं। तो दोस्तों गोरखपुर I think इसके अंदर ये लीजिए, I think Gorakhpur मुझे मिल नहीं रहा है। I think मेरे हिसाब से गोरखपुर नहीं है, क्योंकि गोरखपुर काफ़ी बड़ी सिटी है, रेलवे स्टेशन के लिए भी जाना जाता है गोरखपुर, तो गोरखपुर का शायद नहीं है इसके अंदर। दोस्तों उत्तराखंड का आप यहाँ पे देख सकते हो, उत्तराखंड का भी दिया गया है, बट इसके अंदर जो है क्वेटल फर्स्ट के अंदर कोई भी डिस्ट्रिक्ट शामिल नहीं है, और सेकंड के अंदर आप देख सकते हो इसी प्रकार से वेस्ट बंगाल का भी इसके अंदर दिया गया है दोस्तों। तो दोस्तों इस तरह से आप जो है अपने स्टेट का यहाँ से जो है चेकआउट कर सकते हो, आप किस डिस्ट्रिक्ट के अंदर आते हो, आपका एरिया इसके अंदर शामिल है या नहीं दोस्तों, ठीक है। ये चीज़ आपको जो है यहाँ से चेकआउट कर लेनी है दोस्तों। तो दोस्तों I hope कि ये वीडियो आपको जो है दोस्तों पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, और दोस्तों इस चीज़ का आप ध्यान रखिए, ये जो चीज़ें मैंने बताई है ये आपके लिए रियली काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, तो इस चीज़ का विशेष ध्यान रखिए। जब आपने एप्लीकेशन फॉर्म फिलअप किया था तब भी जो है आपसे ये चीज़ें पूछी गई थी, यदि आपने उस समय यस किया था तो ये जो आपके लिए बेनिफिट रहेगा मेरे हिसाब से। तो बस दोस्तों इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।